राम वोलेक्म गाईस वेलकम बैक तो एनदर वीडियो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं पिक्सेल एक्सपीरियंस प्लस रों के बारे में जो के रेट्मी नोट 5 प्रो के अंदर मैंने इस रॉल कर रखा है फ्लेश का रखा है जो के एक लेटेस्ट वारीयन है गाईस अप्रों के बात करें करनल की तो करनल आपके सामने है वो फिल्ड जो है वो है 18-4-2020 तो गाईस एक लेटेस्ट विल्ड है जो के मैंने फ्लेश का रखी है और गाईस आकर बात करें ओवराल रों की परफार्मेंस की तो वान अफ़ पैस्ट जो है वो पिक्सल एक्सपीरियं प्लस जो के पैस्ट रूम माना जाता है गाईस वाग अंडॉइट की तरह आपको इसके अंदर फीचर्स काफी सारे मिल जाते हैं प्लस के अंदर उसके साथ ही साथ आपको इसके अंदर बैटरी जो परफार्मस है गाईस वह भी काफी ज्यादा इंप्रूफ दिखाई वीडियो नहीं बना रहा था तो गैस कोशिश करूँगा कि आएंदा रेगूलर वीडियो में अपलोट करता रहूं गाईस नहीं रेड्मी और श्वामी डिवाइस के उपर तो गैस उससे पहले अगर मेरे चैनल को सबस्काइब नहीं के तो चैनल को भी सबस्काइब कर ले एशू आपको देखने को नहीं मिलेगा और बात करें कैमरा की तो मियुई वाई का स्टॉक केमरा आपको इसके अदर मिल जाता है उसके साथ ही साथ चामरा तो एपिय इसके अन डिनेबल है तो आप के जरीए इसके अंदर गूगल कैमरा भी इंस्ट्रॉल कर सकते हैं और अगर बात करें गाईज वाइफाई और हाटसपाट की तो वह प्रॉपर्टी के से वर्किंग है किसी भी किसम का आपको इशू फेज करने को नहीं मिलेगा जैसे आप लोग की चेक आउट कर सकते हैं डार्ग मूट जो है वो एनेबल है लोकेशन मैंने एनेबल कर रखी है तो अगर बात करें हम लोग हाटसपाट और वाइफाई की तो दोनों एडा सेम टाइम वर्किंग है किसी भी किसम का इशू नहीं है गाईज और अगर बात करें इस स्टेटस बार के पैनल की जो मैंने चेंज कर रखा है तो इसके ओपर भी वो चल वीडियो आने वाली आप लोग चेक रूट कर लेना इसको मैंने कैसे कस्टमाइज किया हुआ है गाईज अगर बात करें हम लोग नेक्स अपने फीचर्स की जो कि हैं इसके अंदर डार्क मूड और इसके अंदर डिस्प्ले के ऑप्शन भी इस्प्ले के ऑप्शन के अंदर आपको काफी स्यादा कस कुछ कर सकते हैं आप लोग आप लोग इसको कस्टमाइज कर सकते हैं जैसे कसम के ऊपर आप जाएंगे तो अपना फॉंट उसके बाद आपना जो डिस्पले हैं स्टेटस पार कर सकते नेक्स के लाई आप से इसके बाद आप लोग बहुत को चैन कर सकते हैं तो इस तरह की मजीर आप लोग तो अदर कर सकते हैं आगे तो अगर बात करें हम लोग मुझस आप बाइस के विच्षेंड की तो चलते हैंинки जते हैं कि अगरicker आप जाएउं मिल जाते हैं गाइस मैं चैक आउट करवा देता हूँ आप लोग सिस्ट्रम के अंदर जाते हैं वहाँ पे आप्शन आपको मिल जाते हैं जैस्चर्स के अंदर आप लोग अपनी अकॉर्डिंग जो है वो त्री फिंगर उसके बाद आप स्वाइब फिंगर्प्रिंट फार् चेक उट कर लेना अगर उसके बाद बात करने नैविगेशन बागी यहां पर आपको तीन आप्शन मिल जाते हैं जिसमें आपको मीवाई की तरह के नैविगेशन अंडॉयट नाइन की तरह के जाते हैं तो मैं लोग फ्र I'. हो करना चाते हैं कर सकते हैं आप लोग अड़री का'M की बात करें तो प्रोड्रेट के अंदर भी आप लोग इसको यूज कर सकते हैं उस तरह मुल्डिव किसम का क्वे उप्शन की मिल जाते हैं और प्राइटनेस कंट्रोल उसके बाद मुल्लिव options row वगरा आप लोग इसके change कर सकते हैं settings को कि आप rows कितनी रखना चाहते हैं columns कितने रखना चाहते हैं तो अपने according आप इसको change कर सकते हैं उसके बाद style की बात करें तो यहाँ पे status bar के अंदर आपको style के options कुछ मिल जाएंगे जिसको quick settings जैसे बाद आपका इसके style को आप लोग rotate कर सकते हैं flip कर सकते हैं जैसे ही आप इसको करेंगे flip तो यह options आपके change हो जाएंगे मैं इस time status bar use कर रहा हूं तो यह इस time apply नहीं होंगे तो अगर बात करें गाईज इसके next इसके sounds की गाईज इसके अंदर जो जो bugs fix की एगे हैं वो नीचे description में आपको check out कर लेना क्या के improvements की गई है इसके अंदर latest build है तो definitely इसके अंदर improvements की गई आप लोग चेक आउट कर लेना बैटी काफी जबदस है और अगर बात करें बैटी usage की मेरे तो मैं आपको बैटी usage आप लोग चेक आउट कर सकते हैं तो बैटी मेरे हैं से काफी जबदस है आप प्रॉपर्ली इसको यूज कर सकते हैं फोर तो फाइफ फाइफ अर्सक पबजी आप इसके अंदर रन कर सकते हैं और डिस्प्ले के अंदर आपको वही आप्शन्स टांग थी मगारा आप अप आप्टी ब्राइट नेस लाइव डिस्प्ले अडवांस में अंदर आपको तुमाम के तुमाम आप्शन्स वड़किंगे किसी भी किसम का बग नहीं है गाइस इसके अंदर और अगर बात करें स्क्यूर्टी की तो स्क्यूर्टी के अंदर आपको पैक्टरन और फेस अंला राइडी सेटकर रहा है तो इसका इसको डाम धॉट तुमाइस नहीं लगई है और फेस विप्न लाइव को यहां झाल मै Leonardo था यह सामने आहांगा तो यह उनलाइक कर मुद्ण टो उनलाउक्षी है जो के जबर दस बात है काफी लोग को पार्बम कोती है वो कहते हैं कि गाईज यहाद हमें थाइल फेशलोग की ज़रूरत Response Cabinet कर सकते हैं गाईज तो गाइज उवराल एकर बेल्ड की बात करें तो कफी solid बिल्ड बनाके आपको दी गई है तो आप इसको यूज कर सकते हैं ऐसे डेली ड्राइवर तो मैं यही सजेशन दूँगा कि आप मी यूई की जगा इसको यूज करें आपको एक तो गेमिंग प्रफॉर्मस का फिजब अदस मिलता है उसके बाद कैमरा डेपी एनेबल है बील्ड करने आपकी वरंटी जो है वो खतन नहीं होगी आपका सैट वरंटी के अंदर ही रहेगा तो आप बूर्लोडर को भी अनलाग कर सकते हैं और अगर PUBG की बात करें तो PUBG आरड़ी मैं खेल चुका हूँ और खेल भी रहा हूँ तो मैं आपको चेक आउट करवा देता हूँ मेरा यूज़ जो है वो PUBG के साथ कैसा रहा तो definitely PUBG के लिए आप लोग इसको यूज़ कर सकते है जैसे आपको पता है कि summer season start हो चुका है जैसे ही मैं थोड़ से ज्यादा PUBG खेलता हूँ तो इसके अंदर जो है वो guys temperature थोड़ा सा इसका जो है warm up हो जाता है यहाँ से इसका जो बैक पैनल है यहाँ से यह थोड़ा सा warm up हो जाता है लेकिन इतना ज्यादा heating issue नहीं आएगा आपको जैसे पता है summer है तो उसके वैसे यह थोड़ा सा heat up हो जाता है definitely हर set जो है वो हर android phone जो है वो heat up होता है लेकिन extra heat up overheated issue इसके अंदर नहीं आपको मिलेगा normally जो है वो आप heating issue phase करने को मिलते हैं तो इसके अंदर भी आपको वो मिलेगा तो अगर बात करें मेरे usage के मताबिक तो मुझे तो काफी ज्यादा इसके अंदर जो है वो PUBG का काफी ज्यादा मज़ा आया मैंने 17 तरीके से इसके अंदर PUBG खेली और काफी ज्यादा बीबी मैं खेल रहा हूं और काफी इंज्याइबली बहुत है काफी ज्यादा enjoyment मिली इसके साथ तो काफी अच्छा time pass हो रहा है गाई और एक suggestion आप से लेना चाहता हूं क्या आपको लगता है कि मुझे जो है वो विलॉग बनाने चाहिए अगर आप कहते हैं कि PUBG के उपर आप लोग एक वीडियो बनाओ मैं PUBG कैसे प्लेए करता हूं या किस तरह का enjoy करते हैं हम लोग PUBG के अंदर तो आप मुझे comment section में आपको मैं ID दे दूंगा आप मुझे add कर सकत हैं हम मिलके PUBG खेल सकते हैं गाईज वर साथ ही साथ मैं वीडियो शूट करूंगा जो के आप मैं दूसरे अपने जो सब्सक्काइबर्स हैं उनको भी शोड़ करवाँगा तो वह एक पॉपर वीडियो बनाओंगा अब जी के ऊपर एक वीडियो बनाओंगा जिसका gameplay मैं जो हैं वह आपकी एक family के तरह होते हैं तो definitely family is more important तो अब बात करें गाईज आपने मुझे सजैशन देना है क्या मैं बनाओं पबजी के ओपर वीडियो बनाओं या नहीं बनाओं तो गईश काफी ज्यादा बोरियत हो चुकी है और दिल भी नहीं करता कि कोई वीडियो बनाओ तो अगर graphics की बात करें तो आप लोग यह चैक आउट कर सकते हैं high frame rate है और graphics आप लोग एचली के ओपर भी खेल सकते हैं लेकिन मेरा suggestion जो है वो यह है balance के ओपर भी नहीं खेलें आप smooth के ओपर कर लें और high के ओपर कर लें इससे आपको गेंपले है वो काफी ज्यादा smooth और high के ओपर आप लोग इसके अंदर खेल सकते हैं गाई जो कि काफी जबदस किसम का आपको मजा देने वाला है आप इसको यूज करें और गाईश अगर आप लोग मेरी आईडी चेक कर सकते हैं वलीद एहमन 93 तो आप मुझे एड़ कर सकते हैं PUBG के ओपर मिलके PUBG केलेंगे और स इसके अलावा अगर रूम की बात करें जो परसनल यूजिज के मताबिक आप देख सकते हैं मैं इसको काफी ज्यादा जो है वो तक्रीबन तीन से चार दिन हो चुके हैं इसको मुझे यूज करते हुए जो इसका जो पिछला बिल्द था उसमें भी काफी जादा इंप्रू तो होपस होके वीडियो अची लगी होगी अगर वीडियो ची लगे तो लाइक कर देना नहीं अची लगे तो डिसलाइक कर देना और साथ इसा चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना गईस थैंक यू सो मच एंड टेक केर